गुदाफा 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 मैं असोग जाशवाल, सरनच्यक दसा सुमित ब्यापार मंडल, महामंत्री महानगर उद्योग ब्यापार समिती अब किसले धन्ना पदस्व करिक्जा मालागा दो देखे इसमार्ट सिटी के नाम पे दसा सुमित छेत्र को लगबक दो सालों में बहुत समस्याओं से दसा सुमित के ब्यापारियों को जूजना पड़ा हैनि दो वर्सों में जाकर यह निर्माल कारे हुआ है और आज बहुत चर्चा है, सहर में कि दसा सुमित गुदोलिया बहुत सुन्दर हो गया देखने में तो सुन्दर है मगर सचाई आप देख रहे हैं कि अभी स्मार्ट सिटी में ये परियोजना चालू हुई और चालू होने के एक दो मेहने के अंदर ही देखिए कि इस तरीके से जल संसान के दोरा जो पाइप बिचाई गई है वो फट गई अब आप ये बताईए कि बिगत आगे एक साल दो साल के बाद इस तिती यहां पे कितनी भयावा होगी यहां का ब्यापार यहां का सब कुछ चुपट हो जाएगा यह सहर का कासी का हिर्दा इस्तल है कोई भी कासी आएगा उसको इस चेत्र में बाबा विशुनात के दर्सन करने मागेंगा कि आर्टी देखने आना ही आना है बगएर उसकी कासी यात्रा समाप्त नहीं होती वो यात्री इस जगा पे आएगा इसमार सिटी के नाम पे जो यहां पे कार हुआ है को इसके बारे में अपनी क्या ओपनियन अपनी क्या विशार रखेगा हम आप लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से प्रसासन को आउगत कराना चाहते हैं कि कम से कम इन सब परसानियों को अभिलंग ध्यान में देने की जरूवत है आज लगपक 10 दिन हो गया प्रसासन के कानों पे जूत तक नहीं देंगी इसमें जल्द से जल प्रसासन इसमें एक्ष्ण ले और जो भी गलतियां हुइं उनके द्वारा जो भी कमियां हुइं उनके द्वारा उनको सुदार करके उनको दुरुस्त किया जाए और कोई भी सरकार हो यदि हमारी जितनी दिखते होगी हमारी जितनी समस्याए होगी हम सब के जामने ले जाएंगे हमें कोई भाजपा से या कोई सपा से या कोई कांग्रेस से हमारा कोई वो नहीं है कि हम भाजपा के है तो हमारी बात ज्यादा है और कोई अन्य पार्टी का तो कोई बात कम है इदले पुर्चानी अध्यक्त साच में प्रदान मंत्री जी का था कि बनारस को किसी प्रकार समारा जाए और निखारा जाए प्रदान मंत्री जी या उतर पदेश की सरकार का पैसा तो लग रहा है लेकिन स्मार्ट सीटी उसका उपयोग ठीक से नहीं कर रह है आप बनारस की गलियों में जाईए जहां इसपार सिटी का काम है कोई भी गली ऐसी नहीं है जो अभी तक उसको बनी हो एक एक साल से खोटके रखा है उसके बाद आप गदोलिया चाउराय पर खड़े हैं आज 10 से 15 दिन हो गया है वहां पानी बह रहा है पानी बहने का मत सब्सक्राइब कर दिया जाए आज तक उस पर किसी प्रकार कि सुनवाई नहीं हुई मजबूरन आज बजब्याब आर्मंगल के माद्यम से हम लोग यहां उपस्तित हुए हैं कि हम लोग सासन का और सासन का नहीं प्रसासन का हम उनकी बातों को प्रसासन की बातों को सासन त चाहिए काम तद्काल होना चाहिए यह बनारा गंगा का चेत्र है बाबा विश्वनाथ का चेत्र है इसी चेत्र से लगातार सेख़ड़ों हजारों लोग यहां से बुझरते हैं दर्सन करने के लिए और इसी पानी में बुढूबते हुए जा रहे हैं और लोग आगे जाके काली देते हैं कि यह कैसा स्मार्ट शीटी है कैसा बनाया गया है तो हम लोग की मांग है कि जल्दी से जल्दी इस ब्यवत्ता को तुरुत कर दिया जाए ताकि छेत्र में ब्यापार और नागरिकों को तुदगा दिए आने वाले जिनाव यह क्या लगता है सरकार की दूराय नहीं है लेकिन हम लोग आज पसासन की विरोज में आये हैं कि जो गलत क्याम कर रहा हैं 200 दीन हो गया अभी तक उसको ब्यवस्ता ठीक नहीं कर पाए हैं सब्सक्राइब छुटाइब रहा हैं कि जो खाया हैं इसका नहीं हैं इसका रहा हैं 24ग के दोपलगा अचल भी अढ़रिकों सब्सक्ता थार अज़र को डोड़ अज़र एंबस्ता रहा हैं झाल झाल